हेलो फ्रेंड, मैं हूँ आलोख खेनी, आज हम बात करेंगे स्मिम पूल का पानी को कैसे क्रिस्टल गेर करते हैं जैसे कि आप देख रहे हो, मेरा इस स्मिम पूल का पानी बिल्कुली जुंदला है और फ्लोरिंग भी नहीं दिखाए दे रहा तो आज हम यूज़ करने वाले हैं, प्रिस्टल ब्राइट पूल क्लेरिफार, तो इसको कैसे यूज़ करते हैं और इसका चाहा रिजल्ट मिलता है मेरा इस स्मिम पूल गेड़ लाग लिटर का है, उसके इसाब से मैं एक लिटर लिक्विड एक बाल्टी में निकल लेता हूँ और अब बाल्टी में पानी भर लेते हैं उसको पूरी तरह से मिक्स कर लेते हैं देखिए दोस्तों लिक्विड बराबर से मिक्स हो गया है, अब उसको स्मिम पूल के कोने कोने में डाल देना चाहिए विक्विड को अलग अलग कोने में डाल दिया है, फिल्टर को 6-7 गंटे चलाते हैं, और देखते हैं क्या रिजल्ट मिलता है फिल्टर चालो गिया, दो गंटा हो गया है, इसका आफेक जिरे-जिरे होने लगा है जोरी भी दिखाए दे रहा है आये दोस्तों, एक गंटा हो गया है, मैंने अभी अभी पीचर बन किया है, और आप देख सकते हो, यह पानी एकदम प्रिस्टल पीयर हो गया है, आप देख सकते हैं दोस्तों, आप देख सकते हो, कि पहले पानी कैसा था और अभी कैसा हो गया काफे सारे लोग अपना स्विमिन कूल क्रिस्टल पीयर रखने के लिए बहुत सारी मेहनद करते हैं और कंटा दक फिल्टर चलाते रहते हैं, पानी में क्लोरिन डालते रहते हैं, फिर भी पानी क्रिस्टल के लिए नहीं हो पाता तो अब इतनी सारी मेहनद करने के ज़रुवत नहीं है, जैसा कि आपने देखा कितना भी गंदा पानी हो, क्रिस्टल ब्राइट लिक्विड डालना है और 6-7 गंटा फिल्लर करना है, आपका पानी एक्ज़दम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा क्रिस्टल ब्राइट पूल टेरिफायर आप अपने पूल जीले से या तो नीचेर दी गई हुई एमेजन लिंक से भी करिच सकते हो